नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आप सबको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। कल आपने एक video देखा जिसमें हमने annual information statement के बारे में बात करी थी। आपको बताया था कि annual information statement में कौन-कौन सी डिटेल आपको दिखने वाली है। दोस्तों अब एक क्वेरी सामने ये आ रही है कि हमने रिटर्न भर दी है, फाइनेंशियल ईयर 2021 का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। फाइनेंशियल ईयर 2021 की रिटर्न हम ऑलरेडी भर चुके हैं, बट annual information statement अभी कुछ समय से ही, दो दिन से ही, जब आज हम ये थर्ड नवंबर को video रिकॉर्ड कर रहे हैं, तीन नवंबर 2021 को, तो दो दिन पहले से ही ये पोर्टल पे आने लगा है और हम हमारी रिटर्न पहले ही भर चुके हैं। तो क्या अब हमें हमारी रिटर्न रिवाइज करनी चाहिए? ऐसी काफी सारी क्वेरी आ रही है दोस्तों। तो मैं आपको डायरेक्टली तो नहीं कहूंगा कि आपको रिवाइज करनी चाहिए, बट हाँ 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 आपको annual information statement जरूर देखना चाहिए अगर कोई चीज मिस हुई है। जी हाँ, आपको पता है यहाँ पे टीडीएस की डिटेल आती है, आपने 26 एस से देख ली होगी। एसएफटी इंफॉर्मेशन भी है। अब एसएफटी इंफॉर्मेशन में क्या है कि आपको क्या डिविडेंड रिसीव हुआ है, आपने क्या म्यूचुअल फंड की यूनिट सेल परचेज करी है, तो ऐसे काफी सारे ट्रांजेक्शन है। इवन, इवन मैं आपको ये बताऊंगा दोस्तों, इवन आपका जो इंटरेस्ट है इनकम टैक्स रिफंड पे वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रहा है, ऑल्दो 26 एस में भी होता है। आपको सेविंग पे, आपको डिपॉजिट्स पे जो इंटरेस्ट मिलता है वो भी आपको यहाँ पे दिखने वाला है। आप, आप टैक्स पेयर इंफॉर्मेशन समरी में जाके भी देख सकते हो कि आपको डिविडेंड इनकम दिख रही है, interest from income tax refund दिख रहा है, बिजनेस रिसिप्ट दिख रही है। तो आपको आपका annual information statement एक बार देखना जरूर चाहिए दोस्तों। वो इसलिए चाहिए कि हो सकता है कोई ना कोई डिटेल आपसे मिस हो गई हो। अगर आपसे डिटेल मिस नहीं हुई है, आपने ऑलरेडी टाइमली सब कुछ सही भरा है, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बट एक बार स्टिल आपको चेक जरूर करना चाहिए annual information statement. और कहीं कोई चीज पकड़ में आती है कि हाँ ये तो मैंने चीज दिखाई ही नहीं है, तो वो चीज आपको दिखा के रिटर्न रिवाइज करनी चाहिए। अब दूसरी चीज कि अगर कोई annual information statement में कोई अमाउंट आ रहा है, कोई ट्रांजेक्शन आ रहा है, बट वो आपको पर्टेन ही नहीं करता है, आपसे रिलेटेड ही नहीं है दोस्तों, तो इसके लिए हमने आपको लास्ट video में बताया था कि आप उसका फीडबैक दे सकते हो। मैं फिर से आपको बता देता हूँ, लेट सपोज ये डिविडेंड इनकम मेरे को रिसीव नहीं हुई है, तो मैं क्या करूंगा, इसको सेलेक्ट करूंगा, यहाँ पे फीडबैक का ऑप्शन आ रहा है, इस पे मेरे को ऑप्शनल वर्ड पे क्लिक करना है। और अगर आप मेरे से रिलेट नहीं है इंफॉर्मेशन, अगर मेरे से रिलेट नहीं है तो इंफॉर्मेशन इज डिनाइड आपको करना है, या इसमें किसी भी प्रकार का कोई बदलाव है, आपको लग रहा है कि इज नॉट फुल्ली करेक्ट, तो आप आपको अमाउंट डाल देना कि भैया कितना अमाउंट इसमें सही है। तो जो भी इंफॉर्मेशन आपके अकॉर्डिंगली है आपके पास इसका ऑप्शन यहाँ पे है, आप उसको करेक्ट कर सकते हो। तो अगर आपने रिटर्न भर भी दी है दोस्तों, तो मैं तो आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको एक बार annual information statement जरूर देखना चाहिए। आपको ऑटोमेटिकली पता लग जाएगा कि आपको रिटर्न रिवाइज करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अगेन आई एम रिपीटिंग, अगर annual information statement में कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आपके हिसाब से या तो कंप्लीटली ही गलत है या पार्शियली गलत है, या फिर आपको लग रहा है कि इसमें कुछ और गुंजाइश है कि हो सकता है ये डुप्लीकेट हो, हो सकता है मेरे किसी, हो सकता है किसी और पैन नंबर से लिंक हो, या फिर हो सकता है कि किसी और साल की हो, काफी सारे ऑप्शंस जो हो सकते हैं वो सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखने वाले हैं दोस्तों। अकॉर्डिंगली आप उसको बदलाव, अकॉर्डिंगली आप उसको फ्लैग दे सकते हो, अकॉर्डिंगली आप आपका फीडबैक सबमिट कर सकते हो दोस्तों। तो आई बिलीव अगर आपका जो डाउट चल रहा था कि रिटर्न क्या रिवाइज करें, रिवाइज करें, रिवाइज करें, तो मुझे लगता है आपका ये डाउट इस video को देखने के बाद जरूर क्लियर हुआ होगा दोस्तों। अगर क्लियर हुआ है तो प्लीज video को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, चैनल को subscribe करें और video को शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। लाते रहेंगे हम ऐसी ही अपडेट आप सबके लिए। मिलते हैं नए video में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।